स्वागत है सब्सक्राइब कर सकते हैं एक तरह के आपने चार पीस लेने होगे और हर पीस को एक ही प्रॉपर शेव में कोई भी कट आउट आप बना सकते हैं मैंने इस सिंगल काड़ पीस के यह फोर पीस पैटर्न में इसे कट किया है और इस तरह से हम लगा लेंगे यह जरूर है नहीं कि आप इसे रक्टांगलर शेव में ही कट करें आप कोई भी शेव स्क्वाइर में भी ले सकते हैं यह कोई और पैटर्न भी आप इस पर ड्रॉपर के उसे कट कर सकते हैं यह कट आउट होना के बाद अब हम इसकी जो अंदर वाली साइड है उसे वाइट कलर एक्रिलिक कलर से पेंट करेंगे और इसकी जो आउटर साइड है उसे ब्लैक एक्रिलिक कलर से पेंट कर देंगे वैसे मेरा अंदर वाला जो पॉर्शन है वो अल्रेडी वाइट है लेकिन जहां से मुझे वो गंदा लग रहे है मैं वहीं पर इसे वाइट एक्रेलिक कलर से पेंट कर दूँँ अब इसे प्रॉपर डिजाइन देने के लिए इसकी जो कट आउट मैंने बनाए थे उनको पेस सुझज आई अब जो चार पीसिस हमने कट किये थे उन सब को एक दूसरे से अटाच करके एक बॉक्स की शेप हमें उसे दे देने है अब दिखिए बाहर से यह जो कट आउट से यह ब्लैक है और अंदर वाला पोर्शन इनका वाइट है अब नीचे से मैंने एक जो जीरो वोट का बल्ब होता है चोटा एलेटी उसे अटाच कर दिया है नीचे एक छोटा सा स्टैंड बना कर उसमें बल्ब को फिक्स करके इसके अंदर लगा दिया है अगर आपको यह डिया वाल लेंप सुंदर लगा तो मेरे इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा झाल झाल